नमस्कार साथियों easy easy life YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं एनसीईआरटी किताबें, जिसमें हम पढ़ रहे हैं कक्षा सात, इतिहास भाग दो, यानी अति, हमारे अतीत भाग दो। और इसका आज हम पांचवा चैप्टर शुरू करने वाले हैं, शासक और इमारतें। तो आइए शुरू करते हैं। चित्र एक, नीचे हमें एक चित्र दिखाया गया है। इसमें क्या बना हुआ है? उसमें कुतुब मीनार को दिखाया गया है इस चित्र में। कुतुब मीनार के पहले छज्जे को प्रदर्शित करता है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1199 में इसका निर्माण करवाया। छज्जे के नीचे छोटे मेहराब पर ज्यामितीय रूपरेखाओं द्वारा निर्मित नमूनों को देखें। आपको छज्जे में नीचे अभिलेखों की दो पट्टियाँ दिखाई दे रही हैं। ये अभिलेख अरबी में हैं। गौर करें कि मीनार का बाहरी हिस्सा घुमावदार और कोणीय है। ऐसी सतह पर अभिलेख लिखने के लिए काफ़ी परिशुद्धता की आवश्यकता होती थी, यानी कि बहुत योग्य कारीगर ही पत्थरों के ऊपर खुदाई कर करके उसको डिज़ाइन तैयार करते थे और अभिलेख लिखना तो और भी टफ था। याद रखें कि 800 वर्षों पूर्व कुछ ही इमारतें पत्थर या ईंटों की बनी होती थी। तो तेरहवीं शताब्दी में कुतुब मीनार जैसी इमारत का देखने वालों पर क्या प्रभाव पड़ता होगा, आइए देखते हैं। आठवीं और अठारहवीं शताब्दी के बीच राजाओं और उनके अधिकारियों ने दो तरह की निर्माण इमारतों का निर्माण करवाया। पहली इमारतों में सुरक्षित, संरक्षित और इस दुनिया में और दूसरी दुनिया में आराम विराम की भव्य जगह, किले, महल और मकबरे थे। यानी कि दूसरी श्रेणी में मंदिर, मस्जिद, हौज, कुएँ, सराय, बाजार जैसी जनता के उपयोग की इमारतें थीं। यानी कि कहना क्या कहना क्या चाहते हैं कि राजाओं द्वारा पहली तो एक चीज़ वो बनवाई गई जिसमें वो चीज़ों को सुरक्षित रख सकें, मतलब आने वाले टाइम में या बहुत लंबे टाइम तक जिन चीज़ों का उपयोग किया जा सके जो उनके प्राइवेट पर्पज़ के लिए थी, चाहे वो किले थे, चाहे वो महल थे, चाहे वो मकबरे थे, है ना, इन चीज़ों को बनाया गया। और दूसरी श्रेणी में इन्होंने कॉमन पीपल के लिए या सब जगह सब लोग जिसको देख सकें, उपयोग में ला सकें, उन चीज़ों को बनाया गया। जैसे मंदिर, मस्जिद, होद, कुएँ, सराय, बाजार जैसी जनता के उपयोग की इमारतें बनाई गई थी। राजाओं से यह अपेक्षा की जाती थी कि वे अपनी प्रजा की देखभाल करेंगे और प्रजा के उपयोग और आराम के लिए इमारतों का निर्माण करवाकर राजा उनकी प्रशंसा पाने की आशा करते थे। इस तरह के निर्माण कार्य व्यापारियों सहित अन्य व्यक्तियों के द्वारा भी किए जाते थे। वे मंदिरों, मस्जिदों और कुओं का निर्माण करवाते थे, परंतु घरेलू स्थापत्य व्यापारियों की विशाल हवेलियों के अवशेष हमें अठारहवीं शताब्दी से मिलने ही शुरू होते हैं। अब हम एक बार वापस देख लेते हैं कुतुब मीनार के, कुतुब मीनार का जो हिस्सा है उसके ऊपर यहाँ जो पट्टियाँ दिखाई दे रही हैं ये अभिलेखों वाली हैं। ठीक है, हम इसको देखते हैं।
कुतुब मीनार पाँच मंजिली इमारत है। अभिलेखों की पट्टियाँ इसके पहले छज्जे के नीचे हैं। इस इमारत का की पहली मंजिल का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक तथा शेष मंजिलों का निर्माण बारह सौ उनतीस के आसपास इल्तुतमिश द्वारा करवाया गया। कई वर्षों में यह इमारत आंधी तूफान भूकंप की वजह से क्षतिग्रस्त हो गई थी और इसलिए अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद तुगलक, फिरोज शाह तुगलक और इब्राहिम लोदी ने इनकी मरम्मत भी करवाई। तो देखिए, अगर आपको निर्माणकर्ता पूछा जाता है तो सबसे पहली मंजिल का जो निर्माण है वो स्वयं कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया। उसके बाद उसकी मृत्यु के बाद उसका जो गुलाम था या जो नया शासक जो बना था दिल्ली सल्तनत का इल्तुतमिश, उसने करवाया। इस पाँच मंजिला इमारत का निर्माण उन्होंने करवाया और उसके बाद बहुत ज़्यादा समय तक ये आंधी तूफान भूकंप जैसी घटनाओं को सहने के बाद जब क्षतिग्रस्त हुई तो अलग अलग शासकों जिसमें अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद तुगलक, फिरोज शाह तुगलक और इब्राहिम लोदी, इन्होंने इसकी मरम्मत मरम्मत करवाई। फिर हम देखते हैं यहाँ पे ये दिया गया है आगरा किले के निर्माण में लगा श्रम। अकबर द्वारा निर्मित आगरा किले के निर्माण हेतु 2000 पत्थर काटने वालों, 2000 सीमेंट व चूना बनाने वालों व 8000 मजदूरों की आवश्यकता पड़ी थी। यानी कि स्थापत्य कला की बात की जा रही है, कोई भी मंदिर, मस्जिद, किला या कुछ भी बनवाया जाता था तो उसके लिए उसको बनाने वालों की आवश्यकता भी पड़ती थी और वो काफ़ी हज़ारों की संख्या में हुआ करते थे। अब बात करते हैं अभियांत्रिकी कौशल और निर्माण कार्य, मतलब इंजीनियरिंग कैसी थी उस टाइम पे। स्मारकों से हमें उनके निर्माण में प्रयुक्त शिल्प विज्ञान का पता भी चलता है। छत का ही उदाहरण ले लीजिए, हम चारों चार दीवारों के आर पार लकड़ी की शहतीरों अथवा एक पत्थर की पटिया रखकर छत बना सकते हैं, लेकिन यह कार्य उस समय बहुत कठिन हो जाता था जब हम एक विस्तृत अधिरचना वाले विशाल कक्ष का निर्माण करना चाहते हैं। इसके लिए अधिक परिष्कृत कौशल की ज़रूरत होती है। सातवीं और दसवीं शताब्दी के मध्य वास्तुकार भवनों में और अधिक कमरे, दरवाजे, खिड़कियाँ बनाने लग गए थे। छत, दरवाजे और खिड़कियाँ अभी भी दो ऊर्ध्वाधर खंभों के आर पार एक अनुप्रस्थ शहतीर रखकर बनाए जाते थे। वास्तुकला की यह शैली अनुप्रस्थ टोडा निर्माण कहलाती थी। आठवीं से तेरहवीं शताब्दी के बीच मंदिरों, मस्जिदों, मकबरों और सीढ़ीदार कुओं, बावली जो है, से जुड़े भवनों के निर्माण में इस शैली का प्रयोग हुआ था। अब ये क्या चीज़ है अनुप्रस्थ टोडा निर्माण, इसको देखिए। पहली चीज़ तो देखिए अधिरचना। अधिरचना क्या होता है? भूतल से ऊपर किसी भी भवन का भाग, यानी कि हमारा जो भूतल है।
उससे ऊपर किसी भी भवन का जो भाग है वो अधिरचना कहलाता है। ठीक है, राजस्थान के बूंदी में स्थित रानी जी की बावड़ी उन पचास बावड़ियों में से सबसे बड़ी थी जिसका निर्माण पानी की आवश्यकता की पूर्ति के लिए किया गया था। अपनी स्थापत्य सुंदरता के लिए विख्यात इस बावड़ी का निर्माण सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में रानी नाथावत जी ने, जो बूंदी के राजा अनिरुद्ध सिंह की रानी थी, उन्होंने करवाया था। अब ये देखिए आगे जो है <clears throat> चित्र दिए गए हैं हमें, ये किस चीज़ के चित्र हैं? ये है दिल्ली की कुव्वत अल इस्लाम मस्जिद का एक हिस्सा है, बारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में जिसे बनाया गया था। और दूसरा जो है ये मेहराब के निर्माण में अनुप्रस्थ टोडा तकनीक का जो निर्माण इस्तेमाल होता था उसे बताया गया है। देखिए इसको कैसे बनाया गया है। देखिए ये इसमें यहाँ पर ऐसे पिलर्स लगाए बनाए जाते, फिर इधर इस तरह से बीम सेट करके यहाँ पर इसको मेहराब को बनाया जाता था। ठीक है, फिर है ग्यारहवीं शताब्दी के प्रारंभ में मंदिर निर्माण। ये मंदिर का एक बेस जो है, नक्शा जो है वो दिया गया है। देखिए ये कितना इम्पोर्टेंट मंदिर है, इसको देखते हैं। चित्र तीन कै में शिव की स्तुति में बनाए गए कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण चंदेल राजवंश के राजा धंगदेव। देखिए हमें ये टर्मिनोलॉजी याद करनी है, जो भी वर्ड्स जो भी दिए गए हैं इसमें एग्जाम्पल है जिन जिन चीज़ों के, वो हमें एज इट इज़ फैक्ट के तौर पे याद करने रहे पड़ेंगे। तो पहली चीज़ ये है कंदरिया महादेव मंदिर, ये किसके लिए है? ये शिव की स्तुति में बनाया गया है। किसने बनवाया था? ये राजा धंगदेव ने बनवाया था, जो चंदेल राजवंश थे। कब बनवाया था? नौ सौ निन्यानवे ईस्वी में करवाया था। ये जो चित्र तीन ख दिया गया है, ये मंदिर की योजना है, यानी एक मैप है, उसका नक्शा है। एक अलंकृत द्वार से इसके प्रवेश भवन, प्रवेश भाग और मुख्य सभा भवन, यानी कि जिसे महामंडप कहा जाता था, यहाँ पर नृत्य का आयोजन होता था, तक पहुँचता था। यानी कि जो भी जो एंट्रेंस है वो यहाँ से मान लो अगर इसकी एंट्रेंस दी गई है, ये बहुत बड़ा अलंकृत द्वार होता था, यहाँ से निकलकर ये जो है ये इतना बड़ा जो है वो सभा मंडप होता था, यहाँ तक ये रास्ता पहुँचता था। फिर है प्रमुख देवता की मूर्ति मुख्य मंदिर यानी गर्भगृह में रखी जाती थी। फिर ये जो दिया गया है ये गर्भगृह है, यहाँ पर मूर्ति स्थापित होती थी और यहाँ से इसको देखा जाता था। धार्मिक अनुष्ठान इसी जगह संपन्न किए जाते थे तथा इसमें केवल राजा, उनका निकटतम परिवार, पुरोहित एकत्रित होते थे। खजुराहो समूह में राजकीय मंदिर सम्मिलित थे, जहाँ सामान्य जनमानस को जाने की अनुमति नहीं थी। ये मंदिर सुपरिष्कृत उत्कीर्णित मूर्तियों से अलंकृत थे, यानी कि इतनी रिफाइंड टेक्नोलॉजी से, यानी टेक्नोलॉजी तो आज के समय में है, लेकिन जो भी तकनीक जो इस्तेमाल की जाती थी, पत्थरों की कटाई वगैरह या धातु की भी बनाई जाती थी, तो बड़ी ही कुशलता से, बड़े ही धीरे धैर्य के साथ इनको बनाया जाता था, जिसमें बहुत ही खूबसूरती इनकी झलक मिलती थी। फिर इसी तरह से एक और हमें चित्र दिया गया है, ये है तंजावुर के राज राजेश्वर मंदिर का शिखर है। देखिए मंदिर का पिक्चर इतनी खूबसूरत है तो आप सोचिए कि मंदिर सच में कितना खूबसूरत होगा। तंजावुर के राज राजेश्वर मंदिर का शिखर उस समय के मंदिरों में सबसे ऊँचा था, यानी कि देखिए ये ये मंदिर का शिखर कहलाता है, ठीक है। इसका कार्य आसान नहीं था क्योंकि उन दिनों कोई क्रेन नहीं थी। शिखर के ऊपर शीर्ष पर नब्बे टन का पत्थर ले जाना इतना भारी होता था कि उसे व्यक्ति अपने आप उठाकर नहीं ले जा सकते थे। इसलिए इस काम के लिए वास्तुकारों ने मंदिर के शीर्ष तक पहुँचने के लिए चढ़ाईदार रास्ता बनवाया। रोलरों द्वारा भारी पत्थरों को इस रास्ते पर ऊपर ले जाया गया। इस काम के लिए चार किलोमीटर से भी लंबा पथ, ज़्यादा लंबा पथ तैयार किया जाता था, जिससे चढ़ाई बहुत खड़ी ना हो। मंदिर जाने के बाद, बन जाने के बाद इसे गिरा दिया गया था, लेकिन उस क्षेत्र के लोगों ने मंदिर निर्माण के अनुभव को काफ़ी लंबे समय तक याद रखा। आज भी मंदिर के पास एक गाँव को चारुपल्लम कहा जाता है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है चढ़ाईदार रास्ते का गाँव, क्योंकि चार किलोमीटर लंबा अगर कोई रास्ता बनाया जाता है चढ़ाई के लिए तो ऑब्वियस है कि उसमें कोई ना कोई गाँव या कोई ना कोई छोटा छोटा मोटा स्थान जो है वो ज़रूर आता होगा। दो मंदिरों के शिखरों में आप क्या अंतर देखते हैं? क्या आप यह समझ सकते हैं कि राज राजेश्वर मंदिरों का शिखर कंदरिया महादेव के मंदिर से शिखर से दुगना ऊँचा है? देखने में तो कितना बड़ा ही लग रहा है, देखो कितना इसको छोटे छोटे मंदिरों के ऊपर बनाया गया है। देखिए जैसे ये शिखर, फिर एक ये है, फिर एक ये है, फिर एक ये इधर भी, और फिर यहाँ पर, तो कितने शिखरों को बनाकर इसको गर्भगृह जहाँ पर स्थापित है उस मंदिर को बनाया गया है सर्वोत्तम शिखर वाला, है ना। तो चारुपल्लम याद रखिएगा, चारुपल्लम क्या है? ये एक ऐसा गाँव है जो चढ़ाईदार रास्ते का गाँव कहलाता है। अब देखिए मेहराब का विशुद्ध रूप हमें दिखाई दे रहा है। बारहवीं सदी में दो प्रौद्योगिकीय एवं शैली संबंधी परिवर्तन दिखाई देने लगते हैं। एक तो है दरवाजों और खिड़कियों के ऊपर की अधिरचना का भार कभी-कभी मेहराबों पर डाल दिया जाता था। वास्तुकला का यह रूप चापाकार रूप था। अब हम इसको देखते हैं, जरा थोड़ा एनालिसिस करते हैं।
कि देखिए जब मेहराब बनाए जाते थे, जैसे ये ऊंचाई में मेहराब है है ना तो यहाँ पर ये डाट लगाई जाती थी, जिसे हम चापाकार रूप भी कहते हैं। मेहराब का विशुद्ध रूप मेहराब के मध्य में डाट अधिरचना को, के भार को मेहराब की आधारशिला पर डाल दिया जाता है, यानी मेहराब का जितना भी जो वज़न होगा, है ना, वो इस डाट के ऊपर फिक्स हो जाएगा। फिर इस तरह से हम देखते हैं कि इस मेहराब का जो खूबसूरत जो दृश्य है वो हमें किसमें दिखाई देता है? झलक ये मेहराब का विशुद्ध रूप अलाई दरवाजे का मेहराब है, जो प्रारंभिक चौदहवीं सदी में बनाया गया था। और ये कहाँ पर है अलाई दरवाज़ा? ये कुव्वत अल इस्लाम मस्जिद जो दिल्ली में है, उसका ये दरवाज़ा है। फिर दूसरा है, एक तो हमने देख लिया कि दरवाजों और खिड़कियों के ऊपर की अधिरचना का भार मेहराबों पर डाल दिया जाता था, जो चापाकार रूप कहलाता था वास्तुकला का। और दूसरा क्या था कि निर्माण कार्य में चूना पत्थर सीमेंट का प्रयोग बढ़ गया था। यह उच्च श्रेणी की सीमेंट होती थी जिसमें पत्थर के टुकड़ों को मिला, को मिलाने से कंक्रीट बनती थी। इसकी वजह से इस विशाल ढांचों का निर्माण सरलता से और तेज़ी से होने लगा। चित्र छः में निर्माण स्थल पर एक नज़र डालें। अब ये देखिए, ये जो चित्र हमें दिखाई दे रहा है, इसके अंदर क्या दिखाई दे रहा है हमें कि किसी जगह का निर्माण किया जा रहा है, ठीक है। अब इसी तरह से आगरा किले में जल द्वार को दिखाती एक चित्रकारी, ये भी हमें एक इसको दिखाया गया है जिसे अकबरनामा से लिया गया है। ये ये जो है आगरा किले में जल द्वार जो है उसको दिखाया जा रहा है। आगे देखिए, मंदिरों, मस्जिदों और हौजों का निर्माण। मंदिरों और मस्जिदों का निर्माण बहुत सुंदर तरीके से किया जाता था क्योंकि वो उपासना के स्थल होते थे। वे अपने संरक्षक की शक्ति, धन, वैभव, भक्ति भाव का भी प्रदर्शन करते थे। उदाहरण के लिए राज राज राजेश्वर मंदिर को लिया जा सकता है। एक अभिलेख से इस बात का संकेत मिलता है कि इस मंदिर का निर्माण राजा राजदेव ने अपने देवता राज राजेश्वरम की उपासना हेतु किया था। ध्यान दें कि राजा और उसके देवता के नाम काफ़ी मिलते जुलते हैं। राजा ने इस तरह का नाम इसलिए रखा क्योंकि यह मंगलकारी नाम था और राजा स्वयं को ईश्वर के रूप में दिखाना चाहता था। धार्मिक अनुष्ठान के ज़रिए मंदिर में एक देवता यानी राजा राजदेव और दूसरे देवता राज राजेश्वरम का सम्मान करता था। यहाँ पर ये कहना चाहते हैं कि जो राजा थे उस वक्त के, वो अपने आप को किसी देवता से कम नहीं समझते थे और ऐसा लगता था धार्मिक अनुष्ठानों को होते देखकर कि एक देवता दूसरे देवता का सम्मान करता था। सभी विशालतम मंदिरों का निर्माण राजाओं ने ही करवाया था। मंदिरों के अन्य लघु देवता शासक के सहयोगियों, अधीनस्थों के देवी देवता थे। ये मंदिर शासक और उसके सहयोगियों द्वारा शासित विश्व का एक लघु रूप ही था। जिस तरह से वे राजकीय मंदिरों में इकट्ठे होकर अपने देवताओं की उपासना करते थे, ऐसा प्रतीत होता था मानो उन्होंने देवताओं के न्यायप्रिय शासन को पृथ्वी पर ला दिया हो। मुगल बादशाह शाहजहां के इतिहासकार ने शासक को साम्राज्य व धर्म की कार्यशाला का वास्तुशिल्पी बताया था। ठीक है, अब आगे देखिए, मुसलमान सुल्तान और बादशाह स्वयं को भगवान के अवतार होने का दावा तो नहीं करते थे, किंतु फारसी दरबारी इतिहासों में सुल्तान का वर्णन अल्लाह की परछाई के रूप में हुआ है। यानी कि फारसी दरबारी इतिहास जो है उसमें सुल्तान को अल्लाह की परछाई के रूप में बताया गया है। दिल्ली की एक मस्जिद के अभिलेख से पता चलता है कि अल्लाह ने अलाउद्दीन को शासक इसलिए चुना था क्योंकि उसमें अतीत के महान विविध कर्ताओं मूसा और सुलेमान की विशिष्टताएँ मौजूद थी। सबसे महान विधिकर्ता और वास्तुकार अल्लाह स्वयं था। उसने अव्यवस्था को दूर करके विश्व का सृजन किया और एक व्यवस्था का संतुलन को कायम किया। देखिए ऊपर एक जो चित्र दिया दिखाया गया है वो क्या चीज़ है, ये देखिए। ये शाहजहां ने अपनी जो नई राजधानी बनाई थी शाहजहानाबाद 1650 से सोलह सौ छप्पन के बीच में जब इसका शासनकाल रहता है, तो शाहजहां द्वारा बनाई गई जामी मस्जिद की योजना, उसने ये जामी मस्जिद जो है वो प्लान की थी कि ये इस तरह से बनवाई जाएगी। तो हम ये देख सकते हैं कि इनका जो मुख है वो किस तरफ होता है, ये होता है मक्का की ओर, जिसे किबला कहा जाता है, ठीक है, पश्चिम की ओर। फिर है सत्ता में आने पर प्रत्येक राजवंश के राजा ने शासक होने के अपने नैतिक अधिकार पर और जोर डाला। उपासना के स्थानों के निर्माण ने शासकों को ईश्वर के साथ घनिष्ठ संबंध की उद्घोषणा का भी मौका दिया। ऐसी उद्घोषणाएँ तेजी से बदलती राजनीति के संदर्भ में महत्व ग्रहण कर लेती थी। शासकों ने विद्वान और धर्मनिष्ठ व्यक्तियों को भी आश्रय प्रदान किया और अपनी राजधानी और नगरों को महत्वपूर्ण सांस्कृतिक केंद्रों के रूप में परिवर्तित करने का प्रयास किया। इन सबसे उनके शासन और राज्य को ख्याति मिली।
व्यापक समझ यह थी कि न्यायप्रिय राजा का राज ऐसा होगा जहाँ खुशहाली होगी और जहाँ पर्याप्त वर्षा होगी। इसी तरह हौजों और जलाशयों के निर्माण द्वारा बहुमूल्य पानी उपलब्ध कराने की, कराने के कार्य की बहुत प्रशंसा की जाती थी। अब ये देखिए, फारसी शब्द जो है आबाद और आबादी आब शब्द से निकले हैं, जिसका अर्थ है पानी। आबाद शब्द उस जगह इस्तेमाल, जगह के इस्तेमाल के लिए होता था जहाँ बसावट हो। इसका एक अन्य अर्थ खुशहाली भी है। आबादी का अर्थ जनसंख्या और समृद्धि दोनों ही हैं। अब देखिए, सुल्तान इल्तुतमिश ने दिल्ली ए कुहना के एकदम निकट एक विशाल तालाब का निर्माण करवाया, जिससे हौज सुल्तानी अथवा राजा का तालाब कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन हमसे पूछा जा सकता है कि दिल्ली ए कुहना के पास जो एक तालाब बना हुआ है उसका नाम क्या है? हौज सुल्तानी, या जिसे राजा का तालाब कहा जाता था। शासक प्राय सामान्य लोगों के लिए बड़े और छोटे हौजों और तालाबों का निर्माण करवाते थे। कभी-कभी वे किसी मंदिर, मस्जिद जैसे चित्र जामी मस्जिद के छोटे हौज पर ध्यान दें और गुरुद्वारों, सिखों के एकत्रित होने और उपासना का स्थान, इसमें भी सरोवर जो है वो बनाए जाते हैं। जैसे ये जो है ये अमृतसर साहिब का, हरमंदिर साहिब का चित्र है, जहाँ पर ये एक बहुत बड़ा सा सरोवर बनाया गया है। फिर है मंदिरों को नष्ट क्यों नष्ट क्यों किया गया? राजा मंदिरों का निर्माण अपनी शक्ति, धन संपदा, ईश्वर के प्रति निष्ठा के प्रदर्शन हेतु करते थे। ऐसे में यह बात आश्चर्यजनक नहीं लगती है कि जब उन्होंने एक दूसरे के राज्यों पर आक्रमण किया तो उन्होंने प्राय ऐसी इमारतों पर निशाना साधा। फिर है नवीं शताब्दी के आरंभ में जब पांड्यन राजा श्रीमर वो श्री वल्लभ ने श्रीलंका पर आक्रमण करके राजा सेन प्रथम, जो 831 से आठ सौ इक्यावन में है, शासन करते हैं, उनको पराजित किया था। किसने किया था? राजा श्रीमर श्रीवल्लभ। ये कौन थे? ये पांड्य राजा थे। इन्होंने श्रीलंका के राजा सेन प्रथम को हराया था। उसके विषय में बौद्ध भिक्षु व इतिहासकार धर्माकांत धर्माकति, ये है धम्मकीति, सॉरी, ये जो धम्मकीति हैं, इतिहासकार हैं, बौद्ध भिक्षु हैं, ये क्या कहते हैं कि सारी बहुमूल्य चीजें वह ले गया। कौन ले गया? राजा श्रीमर ले गया। रत्न महल में रखी स्वर्ण की बनी बुद्ध की मूर्ति, विभिन्न मठों में रखी सोने की प्रतिमाओं, इन सभी को उसने जब्त कर लिया। सिंहली यानी वर्तमान श्रीलंका के शासक के आत्म अभिमान को इससे जो आघात लगा था उसका बदला लिया जाना स्वाभाविक था। अगले सिंहली शासक सेन द्वितीय ने अपने सेनापति को पांड्यों की राजधानी मदुरई पर आक्रमण करने का आदेश दिया।
बौद्ध इतिहासकार ने लिखा है कि इस अभियान में बुद्ध की स्वर्ण मूर्ति को ढूंढ निकालने और वापस लाने हेतु महत्वपूर्ण प्रयास किए गए। इसी तरह से ग्यारहवीं शताब्दी के आरंभ में जब चोल राजा राजेंद्र प्रथम ने अपनी राजधानी में शिव मंदिर का निर्माण करवाया तो उसने पराजित शासकों से जब्त की गई उत्कृष्ट प्रतिमाओं से इसे भर दिया। एक अधूरी सूची में निम्न चीजें सम्मिलित थी। क्या थी? चालुक्यों से प्राप्त एक सूर्य पीठिका, एक गणेश मूर्ति, दुर्गा की कई मूर्तियाँ, पूर्वी चालुक्यों से प्राप्त एक नंदी मूर्ति, उड़ीसा के कलिंगों से प्राप्त भैरव जो शिवजी का ही एक रूप है और भैरवी की एक प्रतिमा और बंगाल के पालों से प्राप्त काली की मूर्ति। गजनी का सुल्तान महेंद्र राज प्रथम का समकालीन था। गजनी का सुल्तान महमूद महमूद गजनवी जिसे कहा जाता है, राजेंद्र प्रथम का समकालीन था। भारत में अपने अभियानों के दौरान उसने पराजित राजाओं के मंदिरों को अपवित्र किया, उनके धन और मूर्तियों को लूट लिया। उस समय सुल्तान महमूद कोई बहुत बहुत महत्वपूर्ण शासक नहीं था, लेकिन मंदिरों को नष्ट करके खास तौर से सोमनाथ मंदिर, जो गुजरात का जो मंदिर है सोमनाथ का, सोमनाथ के मंदिर को इस उसने एक महान इस्लामी योद्धा के रूप में श्रेय प्राप्त करने का प्रयास किया। यानी कि सोमनाथ मंदिर को उसने इतनी बुरी तरह से लूटा था, इतना तबाही मचाई थी वहाँ पे कि इतिहास में ये एक महान इस्लामी योद्धा के रूप में तो श्रेय प्राप्त कर करने का प्रयास इसने किया था। फिर है मध्ययुगीन राजनीतिक संस्कृति में ज़्यादातर शासक अपने राजनीतिक बल व सैनिक सफलता का प्रदर्शन पराजित शासकों के उपासना स्थलों पर आक्रमण करके और उन्हें लूट करके करते थे। फिर है बाग, मकबरे और किले। यहाँ पर ये जो हम लगातार जो इंडेक्स में देख रहे हैं, ये प्रिंटिंग तो नहीं है यहाँ पर। मुगल चार बाग को दिखाया गया है, हुमायूं के मकबरे का चार बाग है इसमें। फिर कश्मीर में शालीबार, शालीमार बाग का सीढ़ीदार चार बाग है और लाल महल बारी में चार बाग को तटीय बाग के रूप में अपनाया गया है। तो ये अलग अलग तरीके से बनाई गई चीज़ें हैं, बागों की भी डिज़ाइनिंग होती थी एक तरह की। तो आगे देखिए, बाग, मकबरे और किले। मुगलों के अधीन वास्तुकला और अधिक जटिल हो गई थी। कई सॉरी, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर और विशेष रूप से शाहजहां साहित्य, कला और वास्तुकला में व्यक्तिगत रुचि लेते थे। अपनी आत्मकथा में बाबर ने औपचारिक बागों की योजनाओं और उनके बनाने में अपनी रुचि का वर्णन किया है। तो बाबर की जो आत्मकथा थी तुजुके बाबरी या बाबरनामा जिसे हम कहते हैं, उसमें इसने औपचारिक बागों की योजनाओं और उनके बनाने में इसका खुद का जो इंटरेस्ट था, जो उसकी रुचि थी, उसका वर्णन इसने किया है।
फिर है, अक्सर ये बाग जो है दीवार से घिरे हुए होते थे तथा कृत्रिम नहरों द्वारा चार भागों में विभाजित आयताकार अहाते में स्थित होते थे। औपचारिक बागों की योजनाओं को और उनके बनाने और खाका तैयार करने, खाका यानी ब्लू प्रिंट तैयार करने में बाबर ने अपनी रुचि का वर्णन किया है। चार समान हिस्सों में बटे होने के कारण ये चार बाग कहलाते थे। चार बाग बनाने की परंपरा अकबर के समय से शुरू हुई थी। कुछ सर्वाधिक सुंदर चार बागों को कश्मीर, आगरा, दिल्ली में जहांगीर और शाहजहां ने बनवाया था। अब है अकबर के शासनकाल में कई तरह के महत्वपूर्ण वास्तुकलात्मक नवाचार हुए। इनकी प्रेरणा अकबर के वास्तुशिल्पियों ने उसके मध्य एशियाई पूर्वज तैमूर के मकबरों से ली। अब यहाँ पर यानी कि भारत में उपमहाद्वीप में मुगल काल के समय इन्होंने जो जो वास्तुकला के जो नए डिज़ाइंस तैयार किए हैं, जो नवाचार जो किए जा रहे हैं, उसमें इन, इन्होंने प्रेरणा कहाँ से ली इसके वास्तुशिल्पियों ने? ये ली इन्होंने तैमूर के मकबरों से ली। हुमायूं के मकबरे में सबसे पहली बार दिखने वाला केंद्रीय गुंबद जो बहुत ऊँचा था और ऊँचा मह, मेहराब प्रवेश द्वार जिसे पिश्तक कहा जाता था, मुगल वास्तुकला के महत्वपूर्ण रूप बन गए। यह मकबरा एक विशाल औपचारिक चारबाग के मध्य स्थित था, जिसका निर्माण आठ स्वर्गों अथवा हश्त बिहिश्त की परंपरा में हुआ था, जिसमें एक केंद्रीय कक्ष आठ कमरों से घिरा होता था। इस इमारत का निर्माण लाल बलुआ पत्थर से हुआ और इसके किनारे सफ़ेद संगमरमर से बने थे। देखिए, काबुल में चार बाग का खाका बनाते बाबर की 1590 की एक चित्रकारी। ध्यान दें कैसे रास्ते पर काटते एक दूसरे को काटती नहरें चार बाग की योजना बनाती हैं, विशेषता बनाती हैं। तो पहले हम इस पेंटिंग को देखते हैं। ये एक ब्लू प्रिंट दिया गया है बाबर आ, बाबर के टाइम का कि कैसे जो चार बाग है, देखिए ये जो है, ये जो हमें दिखाई दे रही है, ये चार बाग है। यानी कि ये मॉडल बनाया गया है, इसके जो विशेष योग्य जो वास्तुशिल्पी हैं या जो बाग बनाने में इनकी जो हेल्प करने वाले लोग थे, वो इसके आसपास खड़े हैं और पानी की व्यवस्था को भी देखा जा रहा है। काबुल में चार बाग का खाका बनाते बाबर की 1590 की एक चित्रकारी कैसे रास्ते पर एक दूसरे को काटती नहरें चार बाग योजना की विशेषता बनाती हैं। अब हम ये जो देख रहे हैं, ये पंद्रह सौ बासठ बासठ से पंद्रह सौ इकहत्तर के बीच निर्मित हुमायूं का मकबरा है। क्या आप नहरों को देख पाते हैं इसमें? तो देखिए इस पिक्चर को हम एनलार्ज करते हैं पहले।
देखिए, ये है हुमायूं का मकबरा, जिसमें एक सेंटर रूम होता था और उसके बाद इन सर्किल में आठ रूम होते थे और ये जो है, ये नहर वाली जो रास्ते हैं, वो आते हैं जो चार बागों में फैली हुई थी। अब आगे देखिए, ये दिल्ली में दीवान आम में सिंहासन का छज्जा है। इसका निर्माण 1648 में पूरा किया गया था। ये जो है, ये देखिए, ये मेहराब से ही बने हुए हैं, है ना? और यहाँ पर ये जो है, ये छज्जा सा बनाया गया है, ये सिंहासन है यहाँ पर बैठने के लिए छज्जा है, यहाँ सिंहासन होता था, यहाँ पर आके मुगल बादशाह बैठा करता था। फिर है शाहजहाँ के शासन के काल के दौरान मुगल वास्तुकला के विभिन्न तत्व एक विशाल सद्भावपूर्ण संश्लेषण में मिला दिए गए। शाहजहाँ के शासन में अनवरत निर्माण कार्य चलते रहे, विशेष रूप से आगरा और दिल्ली में। सार्वजनिक और व्यक्तिगत सभा हेतु समारोह कक्ष, दीवाने खास, दीवाने आम की योजना बहुत सावधानी पूर्वक बनाई जाती थी। एक विशाल आँगन में स्थित ये दरबार चिहिल चिहिल सुतुन अथवा चालीस खंभों के सभा भवन भी कहलाते थे। शाहजहां के सभा भवन विशेष रूप से मस्जिद से मिलते जुलते बनाए गए थे। उसका सिंहासन जिस मंच पर रखा जाता था उसे प्राय किबला यानी नमाज़ के दौरान मुसलमानों के सामने की दिशा कहा जाता था, क्योंकि जिस समय दरबार चलता था उस समय प्रत्येक व्यक्ति उस ओर ही मुँह करके बैठता था। इन वास्तुकला अभिलक्षणों का इस ओर इशारा था कि राजा पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि था। राजा पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि था। शाहजहां ने दिल्ली के लाल किले के अपने नवनिर्मित दरबार में राजकीय न्याय और शाही दरबार के अंत संबंध पर बहुत बल दिया। बादशाह के सिंहासन के पीछे एक पित्रादुरा पित्रादुरा ये एक टेक्निक है कि जड़ाऊ काम की एक श्रृंखला बनाई गई, जिसमें पौराणिक यूनानी देव देवता आर्फियस को वीणा बजाते हुए चित्रित किया गया था। देखिए पित्राद्यूरा क्या होती है? ये एक इटालियन फॉर्म है। उत्कीर्णित संगमरमर अथवा बलुआ पत्थर पर रंगीन ठोस पत्थरों को दबाकर बनाए गए सुंदर और अलंकृत नमूने। अब ये जो पित्राद्यूरा जो है, ये जड़ाऊ काम की एक श्रृंखला थी जिसमें पौराणिक यूनानी देवता आर्फियस को वीणा बजाते हुए दिखाया गया है। ऐसा माना जाता है कि आर्फियस का संगीत जो है वो आक्रामक जानवरों को भी शांत कर सकता है और वे शांतिपूर्वक एक दूसरे के साथ रहने लगते हैं। शाहजहां के सार्वजनिक सभा भवन का निर्माण यह सूचित करता था कि न्याय करते समय राजा ऊँचे और निम्न सभी प्रकार के लोगों के साथ समान व्यवहार करेगा और सभी सद्भाव के साथ रह सकेंगे। शासन के आरंभिक वर्षों में शाहजहां की राजधानी आगरा थी।
इस शहर में विशिष्ट वर्गों ने अपने घरों का निर्माण यमुना नदी के तटों पर करवाया था। इसका निर्माण चार बाग की रचना के ही समान औपचारिक बागों के बीच में हुआ था। चार बाग की योजना के अंतर्गत ही अन्य तरह के बाग भी थे, जिन्हें इतिहासकार नदी तट बाग कहते हैं। इस तरह के बाग में निवास स्थान चार बाग के बीच में स्थित न होकर नदी तटों के पास बाग के बिल्कुल किनारे पर होता था। शाहजहां ने अपने शासन की भव्यतम वास्तुकलात्मक उपलब्धि ताजमहल के नक्शे में नदी तट बाग की योजना अपनाई। यहाँ सफ़ेद संगमरमर का मकबरा नदी के तट के एक चबूतरे पर तथा बाग इसके दक्षिण में बनाया गया था। फिर है दिल्ली नदी पर सभी अभिजातों की पहुँच पर नियंत्रण हेतु शाहजहां ने इसे वास्तुकलात्मक रूप को विकसित किया था। दिल्ली में शाहजहानाबाद में उसने जो नया शहर निर्मित करवाया, उसमें शहरी महल नदी पर स्थित था। केवल विशिष्ट कृपा प्राप्त अभिजातों जैसे उसके बड़े बेटे दारा शिकोह को ही नदी तक पहुँच मिलती थी, यानी उसका जो बेटा है शाहजहां का दारा शिकोह, केवल वही वहाँ तक जा सकता था। अन्य सभी को अपने घरों का निर्माण यमुना नदी से दूर शहर में करवाना पड़ता था। अब ये देखिए, ये जो नक्शा जो हम देख पा रहे हैं, सबसे पहले तो देखिए ताजमहल को। ताजमहल जो है ये आगरा का ताजमहल, जिसका निर्माण सोलह में पूरा हो गया था। यहाँ पर ये देखिए, ये जो ताजमहल है, यहाँ पर ये चार बाग शैली में ये जो बाग है वो निर्मित किया गया है। ये दक्षिण में बनाया गया था, ठीक है। तो उत्तर में इसके नदी बहती थी, यमुना नदी आज भी बहती है। फिर हम ये जो नक्शा जो अलग देख रहे हैं, ये नक्शा कौन सा है? एक नक्शे से आगरा के नदी तट बाग का पुनर्कल्पित दृश्य है। यानी यहाँ पर इस तरफ तो बनाया गया है ताजमहल को, जिसके यहाँ इधर उत्तर साइड में नदी है और इधर जो है ये चार बाग बनाया गया है। कैसे यमुना के दोनों तटों पर अभिजातों के बाग महल स्थित हैं। यहाँ पर ये देखिए ताजमहल आ गया, यहाँ पर ये सारे जो हैं <coughs> दोनों साइड्स में ये जो अभिजात वर्ग, अभिजात वर्ग यानी जो राजा के, सम्राट के जो बहुत खास लोग हुआ करते थे, उन्हीं के ही घर छोटे-छोटे महल हुआ करते थे। ताजमहल बाईं ओर है और दिल्ली के शाहजहानाबाद की तुलना आगरा की योजना से करो। खैर आगे देखिए, 1850 का शाहजहानाबाद का एक नक्शा, बादशाह का निवास कहाँ है? शहर काफ़ी घना बसा हुआ लगता है। क्या आपको कई और बड़े बाग दिखाई देते हैं? क्या आप मुख्य मार्ग व जामी मस्जिद ढूंढ सकते हैं? तो यहाँ पर ये हमें दिखाई दे रहा है, काफ़ी बड़ा सा एरिया है और काफ़ी व्यस्ततम दिखाई दे रहा है। चलिए आगे चलते हैं। क्षेत्र व साम्राज्य। आठवीं और अठारहवीं शताब्दी के बीच जब निर्माण संबंधी गतिविधियों में बढ़ोतरी हुई तो विभिन्न क्षेत्रों के बीच विचारों का भी पर्याप्त आदान प्रदान हुआ। एक क्षेत्र की परंपराएँ दूसरे क्षेत्र द्वारा अपनाई गई। उदाहरण के लिए विजय विजयनगर में राजाओं की गजशालाओं पर बीजापुर और गोलकुंडा जैसी आसपास की सल्तनतों के वास्तुकलात्मक शैली का प्रभाव पड़ा। मथुरा के निकट स्थित वृंदावन में बने मंदिरों की वास्तुकला फतेहपुर सीकरी के मुगल महलों से बहुत मिलती जुलती थी। फिर है विशाल साम्राज्यों के निर्माण ने विभिन्न क्षेत्रों को उनके शासन के अधीन ला दिया। इससे कलात्मक रूपों व वास्तुकलात्मक शैलियों के पर पर संसेचन में मदद मिली। अब ये देखिए, वृंदावन में गोविंद देव जी का जो मंदिर है उसका अंदरूनी भाग देखिए। 1590 में इस मंदिर का निर्माण लाल बलुआ पत्थर से हुआ। फिर दो यानी चार में से प्रतिच्छेदी मेहराबों पर ध्यान दें, जिनसे इनकी ऊँची भीतरी छत का निर्माण किया गया था। ये ये मेहराब है, देखिए, है ना, ये मेहराब है। फिर आगे देखिए, इस मंदिर का निर्माण लाल बलुआ पत्थर से हुआ। दो में से यानी चार जो चार मेहराब जो दिए गए हैं, दिखने को मिल रहे हैं, उनमें से दो दो को अगर ध्यान दें तो इनकी जो ऊँची भीतरी छत का निर्माण यहाँ पर किया गया था। वास्तुकला की यह शैली उत्तर पूर्वी ईरान यानी खुरासान प्रांत से आई और फतेहपुर सीकरी में इसका प्रयोग किया गया था। देखिए, विशाल साम्राज्यों के निर्माण ने विभिन्न क्षेत्रों को उनके शासन के अधीन ला दिया। इससे कलात्मक रूपों व वास्तुकलात्मक शैलियों के परिसंचन में मदद मिली। मुगल शासक अपने भवनों के निर्माण में क्षेत्रीय वास्तुकलात्मक शैली अपनाने में विशेष रूप से दक्ष थे। उदाहरण के लिए बंगाल में स्थानीय शासकों ने छप्पर की झोंपड़ी के समान दिखने वाली छत का निर्माण करवाया। मुगलों को यह बांग्ला गुंबद अध्याय नौ में और चित्र ग्यारह और बारह में देखें इतना पसंद आया कि उन्होंने अपनी वास्तुकला में इसका प्रयोग किया। अन्य क्षेत्रों का प्रभाव भी स्पष्ट है। अकबर की राजधानी फतेहपुर सीकरी की कई इमारतों पर गुजरात व मालवा की वास्तुकलात्मक शैलियों का प्रभाव दिखाई देता है।
फिर है अठारहवीं शताब्दी से मुगल शासकों की सत्ता के धूमिल हो जाने के बाद भी उनके आश्रय में विकसित वास्तुकलात्मक शैली निरंतर प्रयोग में रही और अन्य शासकों ने जब भी स्वयं के राज्य स्थापित करने के प्रयास किए, यह शैली अपनाई। फिर है फतेहपुर सीकरी के जोधाबाई महल में छत के विस्तार को संभालते अलंकृत स्तंभ तथा टेक, ये गुजरात क्षेत्र की वास्तुकलात्मक परंपराओं से प्रभावित है। अब है आसमान छूते चर्च। बारहवीं शताब्दी में फ्रांस में आरंभिक भवनों की तुलना में अधिक ऊँचे व हल्के चर्चों के निर्माण के प्रयास शुरू हुए। वास्तुकला की यह शैली गोथिक नाम से जानी जाती है। इस शैली की विशेषताएँ होती हैं नुकीले ऊँचे मेहराब, रंगीन कांच का प्रयोग, जिसमें प्राय बाइबल से लिए गए दृश्यों का चित्रण है, और उड़ते हुए पुश्ते। दूर से ही दिखने वाली ऊँची मीनारें और घंटी वाले बुर्ज बाद में चर्च से जुड़े। इस वास्तुकलात्मक शैली के सर्वोत् सर्वोत्कृष्ट ज्ञात उदाहरणों में से एक पेरिस का नाइट नोट्रेडम चर्च है। बारहवीं और तेरहवीं शताब्दियों के कई दशकों में इसका निर्माण हुआ था। देखिए, ये इतने हाई प्रोफ़ाइल जो है वो चर्च बनाए गए हैं, ठीक है। अब देखिए, चलिए आज हमारा ये जो चैप्टर है वो पूरा होता है। इसके आगे क्वेश्चंस ही दिए गए हैं, ठीक है। तो चैनल के साथ जुड़े रहिए। Easy easy life चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। पास में ही बने घंटे के निशान को प्रेस ज़रूर करें और अपना फीडबैक जो है वो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया कीजिए। हमारे साथ इसी तरह से अपनी तारी तैयारी को बेहतरीन बनाते रहिए। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद, आभार।